तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करते हैं top five best smartphone under 18K की। यानी कि दोस्तों, अगर आप लोगों का बजट है अट्ठारह हज़ार रुपये, लेकिन अट्ठारह हज़ार से कम की कीमत में आपको एक ऐसा मोबाइल फ़ोन बाई करना जो फ्यूचर रेडी भी हो, यानी कि वहाँ पर आपको फाइव जी प्रोसेसर मिल जाए, बेस्ट डिस्प्ले मिल जाए, यानी कि वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट तक की डिस्प्ले भी मिल जाए, फास्ट चार्जिंग मिले और बेस्ट कैमरा क्वालिटी भी मिल जाए। तो आज मैं आपके लिए टोटल पाँच ऐसे मोबाइल फ़ोन को सिलेक्ट करके लाया हूँ जो इन सभी चीज़ों को फुलफिल करती है और इनके जो स्पेसिफिकेशन है नो डाउट का आपको काफी अल्टीमेट देखने को मिलती है। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं एक ऐसे मोबाइल फोन की जहां पर आपको कम प्राइस के अंदर एट जीबी रैम के साथ one twenty eight G B internal storage भी मिल जाएगा। दोस्तों, ये मोबाइल फोन आता है आईक्यू की तरफ से iQOO G six five G. दोस्तों, iQOO G six five G करीब आप लोग eight G B RAM plus one twenty eight G B के साथ अट्ठारह हज़ार के आसपास बाई कर सकते हो और अगर आप कार्ड का यूज करते हो तो ये मोबाइल फोन आपको सोलह हज़ार के आसपास मिल जाएगा। 6.5 इंच की full H D plus display मिलती है जो I P S L C D panel के साथ आती है। गाइस, थोड़ी डिसअपॉइंट करने वाली बात यह है कि यहाँ पर आपको वाटर ड्रॉप नोच देखने को मिलती है, कोई भी पंच होल कटआउट यहाँ पर आपको नहीं मिलते हैं, वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट मिलते हैं और पेंडा ग्लास की प्रोटेक्शन आपको यहाँ पर दी गई है। स्नैपड्रैगन 695 का फाइव जी प्रोसेसर मिल जाता है जो सिक्स एन एम टेक्नोलॉजी पर बेस है, जिसका अंततः स्कोर करीब चार लाख बीस हजार से भी ऊपर आते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको केवल दो फाइव जी बैंड का ही सपोर्ट मिलेगा और हाइब्रिड सिम ट्रे मिलती है। 50 मेगापिक्सल प्लस टू प्लस टू मेगापिक्सल की ट्रिपल कैमरे का सेटअप और 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा लगाया गया है। 5000 मिली एम्पीयर की बैटरी है जो 18 वाट की चार्जिंग को सपोर्ट करती है। 3.5 एम एम का जैक है, सभी तरीके के बेसिक सेंसर मिल जाते हैं। तो गाइस, इस मोबाइल फोन को आप लोग चेकआउट कर सकते हो अगर आपको eight G B RAM plus one twenty eight G B internal storage वाला मोबाइल फोन बाई करना है, वो भी चीप प्राइस के साथ। नेक्स्ट मोबाइल फोन की बात करते हैं, यह आता है रेडमी की तरफ से Redmi Note 11 Pro। Guys, ये एक फोर जी स्मार्टफोन है, लेकिन गाइस फोर जी के साथ साथ यहाँ पर आपको जो अदर स्पेसिफिकेशन है वो काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। प्राइस की बात करें तो करीब इसको आप लोग अट्ठारह हज़ार की कीमत में बाई कर सकते हो, जहाँ पर आपको six G B RAM plus sixty four G B internal storage मिलेगा। यहाँ पर आपको दी गई है सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंच की full H D plus super AMOLED display जो आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ मिलती है और थ्री सिक्सटी हर्ट्ज का टच सैंपल रेट यहाँ पर आपको दिया गया है। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन मिलती है। मैक्सिमम पीक ब्राइटनेस है जो वो आपको 1200 नीट्स की देखने को मिल जाएगी। डिस्प्ले काफी अल्टीमेट मिलती है और सेंटर पर पंच होल कटआउट भी दिया गया है। हीलियो जी नाइन्टी सिक्स का प्रोसेसर मिलते हैं जो डेली यूजेस का आपके टास्क हो गए काफी अच्छे से करने वाले हैं। गेमिंग भी आप इस मोबाइल फोन से कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर आपको हाइब्रिड सिम ट्रे मिलेगी, यानी कि आप दो सिम कार्ड का यूज़ कर सकते हो या एक मेमोरी कार्ड या एक सिम कार्ड का यहाँ पर यूज़ कर पाओगे। बात करें कैमरे की ना, यहाँ पर आपको 108 मेगापिक्सल की क्वाड कैमरे का सेटअप मिलता है। Wide angle sensor, depth sensor और मैक्रो सेंसर भी दिया गया है। 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है, लेकिन इस मोबाइल फोन से किसी भी कैमरे से आप लोग 4K में वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते। मैक्सिमम 108 पिक्सल में ही वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे। 5000 मिली एम्पीयर की बैटरी है जो 67 वाट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। एम आई यू आई 13 मिलते हैं, डुअल स्टोरी स्पीकर 3.5 एम एम का जैक मिलता है। सभी तरीके के बेसिक सेंसर यहाँ पर ऑफर किए गए हैं। तो Redmi Note 11 Pro को भी आप लोग कंसिडर कर सकते हो। नेक्स्ट मोबाइल फोन की बात करते हैं, यह आता है रियलमी की तरफ से Realme 9 Pro 5G। Guys ये मोबाइल फोन आपको 18,000 की कीमत में मिलेगा, लेकिन यहाँ पर भी आपको काफ़ी अच्छी स्पेसिफिकेशन मिल जाती है। अगेन यहाँ पर भी आपको स्नैपड्रैगन 695 का 5G processor मिलता है। दोस्तों काफ़ी पॉपुलर प्रोसेसर है, 20,000 से कम में 5G smartphone पर मैक्सिमम यही प्रोसेसर आप लोगों को देखने को मिल रहा है अभी के टाइम में। दोस्तों यहाँ पर आपको 6.6 इंच की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिलती है जो I P S L C D panel के साथ आती है, लेकिन यहाँ पर 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट दिया गया है। कॉर्नर पर पंच होल कटआउट मिलता है। 64 मेगापिक्सल के ट्रिपल कैमरे का सेटअप है, जहाँ पर 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल सेंसर भी दिया गया। 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरे मिलते हैं। फ्रंट फेसिंग कैमरे में आपको ई I S का भी सपोर्ट मिलता है, लेकिन इस मोबाइल फोन के कैमरे से आप लोग मैक्सिमम 108 पिक्सल में ही वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे। दोस्तों मोबाइल फोन पर आपको अच्छे कैमरे देखने को मिल जाते हैं और 5000 मिली एम्पीयर की यहाँ पर बैटरी ऑफर की गई है जो 33 वाट की चार्जिंग को सपोर्ट करती है। टाइप सी पोर्ट, सभी तरीके के बेसिक सेंसर भी दिए गए हैं। नेक्स्ट मोबाइल फोन की बात करें, ये आता है मोटो की तरफ से मोटो जी सेवेंटी वन फाइव जी। दोस्तों ये भी एक वैल्यू फॉर मनी डिवाइस है। करीब ये स्मार्टफोन आपको 18 से 19 हज़ार के बीच में मिल जाता है और यहाँ पर भी आपको फाइव जी प्रोसेसर यानी कि स्नैपड्रैगन 695 का फाइव जी प्रोसेसर मिल जाता है। इस मोबाइल फोन पर आपको टोटल 13 5G बैंड का सपोर्ट मिल जाता है। हाइब्रिड सिम ट्रे दी गई है। 6.4 इंच की full H D plus super AMOLED display मिलती है जो नॉर्मली 60 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आती है। सेंटर पर पंच होल कटआउट दिया गया है। I P fifty three की रेटिंग यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। स्टॉक एंड्रॉइड यहाँ पर आपको मिलता है, यानी कि दोस्तों एक क्लीन यूआई दी जाएगी। 5000 मिली एम्पीयर की बैटरी है जो 33 वाट की चार्जिंग को सपोर्ट कर लेती है। कैमरे की तरफ नजर डालें तो कैमरे में आपको इतना इंप्रूवमेंट नहीं मिलता है। बेसिक से कैमरे आपको मिलते हैं fifty plus eight plus two mega pixel के, यानी कि जिस प्राइस में आता है उस प्राइस के हिसाब से यहाँ पर आपको काफ़ी हल्के कैमरे मिलते हैं और 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। तो ओवरऑल देखा जाए तो अगर आपको दमदार प्रोसेसिंग पावर चाहिए, बढ़िया डिस्प्ले चाहिए तो इस मोबाइल फ़ोन को आप लोग चेकआउट कर सकते हो। अगर गाइस हम नेक्स्ट मोबाइल फ़ोन की बात करें तो गाइस एक लेटेस्ट मोबाइल फ़ोन है जो 28 मार्च को यानी कि आज ही के दिन लॉन्च किया गया है, जिसका नाम है Poco X four Pro five G. Guys ये मोबाइल फोन वैसे तो उन्नीस हज़ार की कीमत में लॉन्च किया गया है, लेकिन अगर आप एच डी एफ सी की क्रेडिट या डेबिट कार्ड का यूज करते हो तो इस मोबाइल फोन को केवल आप लोग अट्ठारह हज़ार की कीमत में बाई कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पर 6.67 इंच की सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलती है जो आपको 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ और 360 हर्ट्ज टच सैंपल रेट के साथ मिलती है। मैक्सिमम जो पीक ब्राइटनेस है वो आपको 1200 निट्स की देखने को मिल जाएगी। सेंटर पर पंच होल कटआउट मिलता है और कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन मिलती है। नो डाउट काफी अल्टीमेट डिस्प्ले दी गई है। अगेन यहाँ पर भी स्नैपड्रैगन 695 का 5G प्रोसेसर मिलते हैं जो टोटल 7 5G बैंड को सपोर्ट करते हैं। Six G B RAM plus sixty four G B internal storage base variant में मिलता है। Sixty four plus eight plus two megapixel के ट्रिपल कैमरे का सेटअप दिया गया है और 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिल जाता है। 5000 मिली एम्पियर की बैटरी मिलती है जो 67 वाट की चार्जिंग को सपोर्ट करती है। टाइप सी पोर्ट है, सभी तरीके के बेसिक सेंसर है। Out of the box Android 11 मिलते हैं। लिक्विड कूलिंग का भी यहाँ पर ऑप्शन दिया गया, यानी कि गेमिंग के टाइम पर आपको जो मोबाइल फोन होगा वो हीट नहीं होने वाला है। डुअल स्टूडियो स्पीकर मिल जाएगा, डिजाइन काफी अल्टीमेट आपको मिलता है। तो अभी के टाइम में देखा जाए तो पोको एक्स फोर प्रो एक बेस्ट ऑप्शन है। 18,000 के अप्रोक्स इस मोबाइल फोन को आप लोग चेकआउट कर सकते हो। आई होप कि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में बेल आइकन को जरूर दबाएं।